नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट लोकेंद्र कुमार और स्वागत करता हूं आपका basic science series YouTube channel में। आज जो टॉपिक दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Pangenesis. हम जानेंगे इस वीडियो ट्यूटोरियल के माध्यम से कि Pangenesis क्या होता है, Pangenesis को थ्योरी थी, जो थ्योरी थी वो किसने दी थी, उसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, वो एक्सेप्ट हुई या रिजेक्ट हुई, क्यों वो एक्सेप्ट हुई, क्यों वो रिजेक्ट हुई, वो सारे पॉइंट्स जो हम डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में ये देख रहे हैं आप, मैंने एक इलस्ट्रेशन भी बनाई हुई है। मैं थोड़ा सा अपना ये मार्कर यूज कर लेता हूँ, जो ग्रीन कलर का लेजर पॉइंटर मैंने बनाया हुआ उसको यूज करके आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि Pangenesis जो है वो एक्चुअली में है क्या। हम, हम डिटेल में जो पॉइंट्स इसके डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए एक मैंने मेंशन किया हुआ कि इंफॉर्मेशन एनकोडेड, जो भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो किस तरह से एनकोड होती है और बाद में जाके एम्ब्रियो में कैसे डिकोड होती है। ये पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन उस वक्त जब ये थ्योरी दी गई थी तब तक अनअवेलेबल थी, पता ही नहीं था लोगों को कि किस तरह से जो है ट्रेट्स एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जा रही हैं, किस तरह से जो है इंफॉर्मेशन वो ट्रांसफर हो रही है, जीन्स का कॉन्सेप्ट पता नहीं था। तो उसके, उससे पहले जो है लोगों ने ये फिर हाइपोथेसिस एक्सेप्ट कर ली थी जो कि चार्ल्स डार्विन ने दी थी। अब जानेंगे दोस्तों कि हाइपोथेसिस क्या थी, इसमें क्या कहा गया था, किस तरह से कोशिश की गई थी इन, इनहेरिटेंस या हेरिडिटी को एक्सप्लेन करने की, वो सारी बातें दोस्तों हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप बने रहिए, लास्ट तक बने रहिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं वो इन फ्यूचर में भी डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों डिस्कशन शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं डिस्कशन। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि उस वक्त जो है जब ये हाइपोथेसिस दी गई थी तो ये इंफॉर्मेशन नहीं थी कि जीन्स क्या होता है, किस तरह से इंफॉर्मेशन एनकोड होती है, किस तरह से इंफॉर्मेशन डिकोड होती है, तो ये हाइपोथेसिस दी गई थी। आइए इसके पॉइंट्स जो है वो डिस्कस करते हैं। तो इसमें से सबसे पहला पॉइंट है कि चार्ल्स डार्विन ने ये हाइपोथेसिस दी थी और एक तरह से मैकेनिज्म बताने की कोशिश की थी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो किस तरह से इंफॉर्मेशन पेरेंट्स से offspring में, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में इंफॉर्मेशन जो होती है ट्रांसफर होती है, ट्रेट्स जो होते हैं ट्रांसफर होते हैं, कैरेक्टर जो होते हैं वो ट्रांसफर होते हैं। तो उसके लिए चार्ल्स डार्विन ने ये हाइपोथेटिकल मैकेनिज्म प्रपोज किया था। और इसमें क्या कहा गया था कि हर एक जो बॉडी का जो पार्ट है, जैसे बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं, आईज हैं, ब्रेन है, अलग-अलग ऑर्गन्स हैं, तो वो क्या करते हैं, वो एक स्मॉल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल प्रोड्यूस करते हैं। इसमें स्मॉल ऑर्गेनिक पार्टिकल कहा गया है जिसको Gemmules कहा गया है, वो प्रोड्यूस करते हैं और वो हमारे gonads में जाके स्टोर हो जाते हैं। और वो पर्टिकुलर ऑर्गेनिक पार्टिकल्स जिसको Gemmules कहा गया, वो ट्रेट्स या कैरेक्टर की इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं और वही जो है ट्रांसफर करते हैं इंफॉर्मेशन into the embryo. तो ये तो हाइपोथेसिस दी गई थी चार्ल्स डार्विन द्वारा, जो बाद में पूरी तरह से रिजेक्ट हुई थी, क्योंकि ऐसा नहीं होता है। साइंस में जो डिस्कवरीज हुई, बाद में जो एक्सपेरिमेंट हुए, स्पेशली जो मेंडल ने एक्सपेरिमेंट्स किए, उन्होंने कंप्लीटली इसको जो है वो रिजेक्ट किया इसके आइडिया को। लेकिन उस वक्त पता नहीं था, तो एक हाइपोथेटिकल मैकेनिज्म दिया गया था जो कि उस वक्त बहुत पॉपुलर हुआ क्योंकि कुछ नोन ही नहीं था। अब ये जो काम था जो चार्ल्स डार्विन ने प्रपोज किया था, ये उनका जो काम था अठारह सौ अठासठ में, 1868 में जो उन्होंने काम किया था, उस काम का नाम था the Variation of Animals and Plants under Domestication. इस पर्टिकुलर टाइटल को आपने याद रखना है। अगर पूछा गया कि हाइपोथेसिस पैंग, Pangenesis के हाइपोथेसिस किस पर्टिकुलर जो वर्क में प्रपोज की गई थी, तो आप इसका नाम जो है दे सकते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है एग्जाम में। एनीवेज, तो ये जो है उसको जस्टिफाई करने के लिए दी गई थी कि किस तरह से जो है कोई करेक्टर एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाता है, किस तरह से इंफॉर्मेशन ट्रांसफर होती है, किस तरह से प्लांट्स में होती है, एनिमल्स में होती है। तो सब, सब सारी चीजों को जस्टिफाई करने के लिए ये थ्योरी ऑफ Pangenesis दी गई थी। अब चलते हैं दोस्तों दूसरी स्लाइड में। दूसरी स्लाइड्स में थोड़ा सा मैं आपको इलिस्ट्रेशन का यूज करके डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा। तो आप देखिए, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि Gemmules के बारे में बात हो रही है। तो Gemmules वो organic particles हैं जो हर एक बॉडी पार्ट से इंफॉर्मेशन लेते हैं, फिर जो gonads में स्टोर होती है इंफॉर्मेशन, उसके बाद थ्रू एग एम्ब्रियो में ट्रांसफर होती है। ये एक तरह से कॉन्सेप्ट था Pangenesis का। तो आप देखेंगे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है every part of the body produces gemmules. तो इसमें Gemmules की जो बात आती है वो आती है थ्योरी ऑफ Pangenesis में। They migrate to the gonads and transfer to the offspring. तो ये जो इंफॉर्मेशन लेके offspring तक पहुंचते हैं, और offspring में क्या होता है ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जाननी है यहाँ पे दोस्तों। offspring में ये जो Gemmules होते हैं वो वही बॉडी पार्ट का कंस्ट्रक्शन करते हैं जिनकी इंफॉर्मेशन ये लेके आए थे। मान लीजिए आईज का जो गेम्यूल है वो इंफॉर्मेशन लेके आया था तो वो आईज ही जनरेट करेगा। तो अब आगे थोड़ा सा एडिशनल नोट्स जो है इसके बारे में मैंने गैदर किए हैं। तो इसमें inheritance of the acquired character को भी एक तरह से सपोर्ट किया था। इसका क्या मतलब होता है दोस्तों कि जैसे मान लीजिए एक जनरेशन में किसी, किसी पेरेंट ने एक एबिलिटी, musical ability या किसी इंस्ट्रूमेंट को चलाना सीखा, इस तरह से एक स्किल डेवलप की, तो अकॉर्डिंग टू दिस हाइपोथेसिस क्या होता था कि inheritance of the acquired character, क्योंकि वो करेक्टर क्या गया है, एक्वायर किया गया है उस पर्टिकुलर जनरेशन द्वारा, तो उसकी जो इंफॉर्मेशन नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर हो रही है तो वो भी हो जाएगी, जबकि ऐसा नहीं होता है। इसलिए एरिस्टोटल जो थे उन्होंने ये रिजेक्ट कर दिया था आइडिया Pangenesis का और inheritance of acquired character का, क्योंकि उनका मानना था कि जो इंफॉर्मेशन होती है वो बोथ मेल और फीमेल दोनों से आती है।
लेकिन उस वक्त जो है कुछ भी नोन नहीं था, इसलिए इस पर्टिकुलर हाइपोथेसिस को काफी काफी सपोर्ट किया गया था। अब जो है इसमें एक लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि डार्विन में डार्विन ने ये प्रपोज किया था, क्यों प्रपोज किया था, उसको ये जस्टिफाई करना था कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, inheritance of the traits होते हैं और सेलुलर रीजनरेशन होती है, इतने पॉइंट्स होते हैं। तो इन सबको जस्टिफाई करने के लिए एक हाइपोथेसिस या एक थ्योरी देनी थी, इसलिए जो है डार्विन ने ये प्रपोज किया कि एक Pangenesis की हाइपोथेसिस या मैकेनिज्म होता है जिसके थ्रू जो ट्रांसफर होती है information one generation to another generation होती है। तो दोस्तों ये था एक तरह से ब्रीफ आइडिया ऑफ Pangenesis, एक तरह से थियोरेटिकल एस्पेक्ट ऑफ Pangenesis. उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, और अगर आपको समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।